दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है bronchiectasis. Bronchiectasis is a chronic dilation of the bronchi and bronchioles due to inflammation, chronic bacterial infection and destruction of their walls. देखो, bronchiectasis क्या होता है, तो ये एक लंग्स से रिलेटेड बीमारी है, है ना, लंग्स की डिजीज़ है। तो इसमें क्या है, bronchiectasis क्या है, एक क्रॉनिक डायलेशन है of the bronchi and bronchioles, यानी जो ब्रोंकाई होता है, लंग्स में ब्रोंकाइज होते हैं, है ना, यानी जो एयरवे पासेस होते हैं उनको हम कहते हैं, उनका नाम है ब्रोंकाई और ब्रोंक्यूल्स। तो जो ब्रोंकाई और ब्रोंक्यूल्स होते हैं वो क्या होते हैं, बहुत बुरी तरीके से डायलेट हो जाते हैं, ठीक है, ड्यू टू इन्फ्लामेशन। किसके कारण होते हैं, तो किसी भी इन्फ्लामेशन के कारण, क्रॉनिक बैक्टीरियल इन्फेक्शन या फिर किसी भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण, ठीक है, and destruction of their walls. और जब क्या होता है, जो भी, जो भी उसकी वॉल्स होती हैं, है ना, जो भी पासेज वे है, यानी ब्रोंकाई या ब्रोंक्यूल्स हैं, उसका जो पासेज वे है उसमें क्या होता है, डिस्ट्रक्शन होने लगता है, तब क्या होता है, ये डायलेट हो जाते हैं बुरी तरीके से, जिसको हम कहते हैं bronchiectasis. नेक्स्ट हम बात करते हैं इसकी एटियोलॉजी यानी इसके कॉजेज़ के बारे में, ठीक है। तो फर्स्ट है इसमें पल्मोनरी इन्फेक्शन इंक्लूडिंग पर्ट्यूसिस। तो देखो, पल्मोनरी इन्फेक्शन हो सकता है पेशेंट को, यानी क्या है, किसी भी पल्मोनरी इन्फेक्शन के कारण लंग्स में कोई भी इन्फेक्शन हो जाएगा, जिसमें जैसे कि पर्ट्यूसिस अगर किसी पेशेंट को है तो उसकी वजह से इन्फ्लामेशन हो रहा है, इन्फेक्शन हो रहा है, तो उससे भी क्या हो सकता है, bronchiectasis हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ ब्रोंकाई, यानी क्या होता है, अगर पेशेंट की जो ब्रोंकाई है, है ना, यानी जो भी एयरवे पासेज है, ठीक है, उसमें क्या है, कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन अगर हो जाता है, ठीक है, तो उसकी वजह से भी bronchiectasis हो सकता है। नेक्स्ट है इसमें aspiration of foreign bodies. Patient में क्या है, पेशेंट अगर किसी फॉरेन बॉडी को एस्पायरेट कर लेता है, ठीक है, फॉरेन बॉडी को एस्पायरेट करने का मतलब है, मान लीजिए पेशेंट पानी पी रहा है, ठीक है, पानी पीते हुए उसको फंदा लग गया, ठीक है, तो जो पानी है वो उसके क्या कहते हैं, जो भी एयर ट्रैक्ट है, सॉरी, जो भी एयर में पासेज है उसमें चला जाता है, ठीक है, तो इसके कारण भी क्या हो सकता है, bronchiectasis हो सकता है, ठीक। उसके बाद आता है केमिकल और material from upper respiratory tract, ठीक है। देखो, कोई भी केमिकल वगैरह या फिर किसी भी मटेरियल का क्या होना, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में चले जाना, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, उस पेशेंट को bronchiectasis हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है सिस्टिक फिब्रोसिस। तो सिस्टिक फिब्रोसिस क्या होता है, इसमें क्या होता है, इसमें जो भी पेशेंट है उसमें क्या है, उसका रेस्पिरेटरी रेस्पिरेटरी जो ट्रैक्ट है उसको अफेक्ट करता है, और जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको भी सिस्टिक फिब्रोसिस अफेक्ट करता है, ठीक है। सिस्टिक फिब्रोसिस क्या है, एक लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन है, ठीक है, तो इसके कारण भी क्या हो सकता है, पेशेंट को bronchiectasis हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें सिलेरी डिस्मोटिलिटी सिंड्रोम। देखो यहाँ पे सिलियर लिखा है तो ये इसमें इसको आप करेक्ट कर लेना, ठीक है, ये है सिलेरी। तो सिलेरी डिस्मोटिलिटी सिंड्रोम, इसमें क्या होता है, तो ये क्या करता है, इनफर्टिलिटी कॉज करता है, ठीक है, इसके कारण इनफर्टिलिटी कॉज होती है, ठीक। इसमें क्या होता है, जो भी टीनी हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं जिन्हें सीलिया कहा जाता है, ठीक है, वो अफेक्ट होते हैं, ठीक है। जो एयरवे में क्या होता है, देखो एयरवे में सिलिया नाम के कुछ हेयर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं जो क्या करते हैं, म्यूकस वगैरह को सिक्रेट करते हैं, या फिर उसको क्या कहते हैं, जो भी फॉरेन बॉडी होती है उसको रोकते हैं, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, डिसमोटा डिसमोटाइल हो जाते हैं। इसका मतलब है कि यहाँ पे ये अच्छे से अपना काम नहीं कर पाते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, ये दिक्कत हो जाती है, ठीक है। जो सिलियरी डिस्मोटिलिटी सिंड्रोम है इसकी वजह से इनफर्टिलिटी भी कॉज होती है पेशेंट को, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन डिफिशियंसी। तो देखो अल्फा वन एंटीट्रिप्सी एंटीट्रिप्सिन डिफिशियंसी क्या है, तो इसकी वजह से भी क्या होता है, इसकी वजह से भी जो भी आ, हमारा जो लंग्स है, है ना, उसमें क्या होता है, दिक्कत आने लगती है, जिसकी वजह से bronchiectasis हो सकता है, ठीक है। तो ये क्या है, एक प्रोटीएज इनहिबिटर है, ठीक है। जो अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन है वो क्या है, एक प्रोटीएज इनहिबिटर है, ठीक है। इसकी डिफिशियंसी होने से भी क्या होता है, bronchiectasis हो सकता है। नेक्स्ट है इसमें इम्यूनो डिफिशियंसी, ठीक है। देखो इम्यूनो डिफिशियंसी क्या होता है, जब absence of element of immune system है ना, यानी क्या होता है, इम्यून सिस्टम के कुछ एलिमेंट्स, जैसे कि हमारा क्या हो गया, हमारा लिम्फोसाइट्स हो गई, ठीक है, या फिर फैगोसाइट्स हो गई, तो इनका क्या होता है, इनकी डिफिशियंसी हो जाती है, इनकी कमी हो जाती है, ठीक है, जिसके कारण क्या होता है, bronchiectasis हो सकता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसकी क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस यानी इसके साइन एंड सिम्टम्स के बारे में, ठीक है। तो देखो persistence cough with production of copious amount of purulent sputum. देखो परसिस्टेंस कफ आता है पेशेंट को, यानी क्या होगा, पेशेंट को लगातार कफ आएगा और क्या होगा, उसको बहुत ज़्यादा मात्रा में उसको जो भी स्पुटम है उसका क्या होगा, इकट्ठा होने लगेगा, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा इकट्ठ ज़्यादा मात्रा में इकट्ठा होने लगेगा और पुरुलेंट स्पुटम आएगा। पुरुलेंट स्पुटम का मतलब होता है पस के साथ स्पुटम आना, ठीक है, कभी कभी उसको पस के साथ स्पुटम भी आ सकता है। नेक्स्ट है इंटरमिटेंट हीमोप्टाइसिस। तो इसमें क्या होता है, जो भी पेशेंट है उसको हीमोप्टाइसिस का मतलब होता है स्पुटम में ब्लड का आना, ठीक है, जो भी स्पुटम होता है पेशेंट का उसमें ब्लड का आना, तो उसको उस पेशेंट को रुक रुक के क्या होने लगेगा, उसके स्पुटम में ब्लड आने लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट है डिस्निया। पेशेंट को क्या होगा, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग होने लगेगी, है ना, पेशेंट को क्या होगा भैया, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग होने लगेगी। नेक्स्ट है रिकरेंट फीवर। तो पेशेंट को क्या होगा, फीवर आता रहेगा बार बार, या फिर रुक रुक के फीवर आएगा, ठीक है, जैसे सुबह को आ गया या फिर शाम को आ गया, ठीक है, फिर एक दिन नहीं आया फिर दोबारा से आ गया, या फिर फीवर मतलब इसमें लगातार बार बार आता रहता है। नेक्स्ट है crackles and rhonchi sound heard over involve lobes. देखो क्या होता है, जो भी लोब्स होते हैं, है ना, जो भी क्या है लंग्स के लोब्स हैं, उनमें से क्या होगा, क्रैकल्स और रोंकाई साउंड आने लगती है, ठीक है। नेक्स्ट है फिंगर क्लबिंग। फिंगर क्लबिंग का मतलब होता है इसमें जो भी जो भी नेल्स होते हैं वो क्या है, राउंड शेप के बन जाते हैं, ठीक है। एबनॉर्मल राउंड शेप जो नेल्स हैं वो हो जाते हैं फिंगर क्लबिंग में। तो ये सारे जो साइन एंड सिम्टम्स है ये bronchiectasis में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके डायग्नोस्टिक फाइंडिंग्स के बारे में, यानी हम कैसे पता लगा सकते हैं कि पेशेंट को bronchiectasis है। तो फर्स्ट इसमें high resolution CT scan is necessary. देखो क्या होता है, पेशेंट का जो सिटी स्कैन है वो होना चाहिए, हाई रेजोल्यूशन का सिटी स्कैन होना चाहिए, ठीक है। देखो जो हाई रेजोल्यूशन सिटी स्कैन है उसमें क्या होता है, इसमें बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा डिटेल्ड पिक्चर होती है हमारी बॉडी की, ठीक है, इसके लिए हम इसको कहते हैं हाई रेजोल्यूशन, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिटेल पिक्चर में दिखाता है। तो लंग्स में भी क्या करेगा, लंग्स की भी जो बहुत ज़्यादा डिटेल पिक्चर ये दिखाएगा, जिससे पता चल पाएगा कि ये क्या है, ये क्या है, bronchiectasis है। नेक्स्ट है चेस्ट एक्सरे में reveal areas of atelectasis with wide spread dilation of bronchi, ठीक है। देखो चेस्ट एक्सरे कर सकते हैं हम पेशेंट का, जो क्या करेगा, एटलेक्टेसिस को दिखाएगा, ठीक है। जहां भी क्या हुआ है, एटलेक्टेसिस हुआ है। एटलेक्टेसिस का मतलब होता है कि पार्शियली या कंप्लीट कोलैप्स ऑफ लंग्स, ठीक है। जब भी क्या होता है, लंग्स पूरी तरह से क्या होते हैं, कोलैप्स हो जाते हैं, यानी चिपक जाते हैं, या फिर बहुत कम मात्रा में या फिर पार्शियली जो है वो चिपक जाते हैं, तब हम उसको कहते हैं एटलेक्टेसिस, ठीक है। तो एटलेक्टेसिस में दिखा सकता है जो चेस्ट एक्सरे है, ठीक है। Wide spread dilation of bronchi, या फिर क्या हुआ हो, वाइड स्प्रेड डायलेशन हुआ हो ब्रोंकाई का, है ना, तो वो भी क्या कर सकता है, चेस्ट एक्सरे दिखा सकता है। नेक्स्ट है स्पुटम एग्जामिनेशन में डिटेक्ट ऑफेंडिंग पैथोजेंस। देखो क्या होता है, हम क्या कर सकते हैं, स्पुटम एग्जामिनेशन कर सकते हैं पेशेंट का, ठीक है, जो क्या करेगा, ऑफेंडिंग पैथोजेंस को दिखाएगा, यानी जो जो पैथोजेंस क्या कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा बीमारी फैला रहे हैं, ठीक है, उनको वो दिखा सकता है, या फिर जो हानिकारक पैथोजेंस हैं उनको क्या कर सकता है, वो दिखा सकता है, उनका उनका हम पता लगा सकते हैं स्पुटम एग्जामिनेशन से। नेक्स्ट है इसमें PFT to evaluate air flow obstruction and impairment. देखो पीएफटी हम कर सकते हैं, यानी पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट कर सकते हैं। इससे क्या होगा, पेशेंट के ऑब्स्ट्रक्शन का पता चल जाएगा, अगर, अगर उसके लंग्स में या फिर जो ब्रोंकाई है उसमें कोई ऑब्स्ट्रक्शन है तो उसका पता चल सकता है पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट से। नेक्स्ट हम बात कर सकते हैं इसके ट्रीटमेंट यानी इसके मैनेजमेंट के बारे में, ठीक है। तो इसमें गोल क्या रहेगा हमारा, प्रिवेंट प्रोग्रेशन ऑफ डिजीज़, ठीक है। हमें डिजीज़ को क्या करना है, फैलने से बचाना है, डिजीज़ को ज़्यादा ज़्यादा होने से बचाना है। तो फर्स्ट इसमें इन्फेक्शन कंट्रोल बाय, ठीक है, इन्फेक्शन को हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, तो पहला चीज़ हम कर सकते हैं स्मोकिंग सेसेशन, यानी स्मोकिंग पर हम रोक लगा सकते हैं या फिर अवॉइड कर सकते हैं स्मोकिंग को, ठीक है। नेक्स्ट है प्रॉम्प्ट एंटीमाइक्रोबियल ट्रीटमेंट, ठीक है, हम क्या कर सकते हैं, पेशेंट को एंटी माइक्रोबियल ट्रीटमेंट दे सकते हैं, ठीक है, यानी अगर उसको बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो बैक्टीरिया की एंटीबायोटिक्स उसको दे सकते हैं, ठीक है। और अगर पेशेंट को क्या है, वायरल इन्फेक्शन है तो एंटीवायरल ड्रग्स दे सकते हैं पेशेंट को, ठीक। उसके बाद है immunisation against potential pulmonary pathogens, ठीक है, हम क्या कर सकते हैं, पेशेंट को हम इम्यूनाइजेशन कर सकते हैं, यानी उसको क्या कर सकते हैं, वैक्सीनेशन उसका पेशेंट का कर सकते हैं, ठीक है। तो इन्फ्लुएंजा के लिए की जाती है जैसे, और न्यूमोकोकल वैक्सीन ये जो होती है, ठीक है, ये दो, दो, दो तीन तरह की वैक्सीन होती हैं जो पेशेंट को लगाई जाती हैं, जिससे हम क्या कर सकते हैं, इन्फेक्शन को कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है इसमें secretion clearance technique may be helpful such as postural drainage, PEP valve, flutter valve, ठीक है। हम क्या कर सकते हैं, पेशेंट का सिक्रीशन क्लियरेंस क्लियरेंस टेक्निक का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सिक्रीशन क्लियरेंस टेक्निक का मतलब होता है कि जो भी पेशेंट को जो स्पुटम आ रहा है, ठीक है, उसको क्लियर करने के लिए हम कुछ टेक्निक्स का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि है पोस्टुरल ड्रेनेज, ठीक है, पीईपी वॉल्व, और फ्लटर वॉल्व। पोस्टुरल ड्रेनेज का मतलब होता है कि हम पेशेंट को सिटिंग पोजीशन में बैठाते हैं या फिर पेशेंट को हम लेटा देते हैं, जिससे क्या होता है पेशेंट का जो भी एयर ट्रैक्ट है, ठीक है, उससे जो भी सिक्रेशन हो रहा है वो ग्रेविटी के थ्रू बाहर निकलता है, है ना। यानी हम पेशेंट को जैसे हमने बैठा दिया पेशेंट को और पेशेंट को थोड़ा उसकी जो सर है उसको थोड़ा नीचे करके बैठाया, है ना, जिससे क्या होगा पेशेंट का जो भी सिक्रेशन है वो निकल जाए, है ना, जो भी पेशेंट का एयर ट्रैक्ट में सिक्रेशन फंसा हुआ है वो निकल जाता है, ठीक। नेक्स्ट है पीईपी वॉल्व। तो जो पीईपी वॉल्व है, पीईपी वॉल्व को हम कहते हैं पोस्ट एक्सपायरेटरी प्रेशर, ठीक है। ये क्या है, ये एक ऐसा ट्रीटमेंट होता है जिसमें हम क्या करते हैं लंग्स से जो भी म्यूकस होता है उसको रिमूव करते हैं, ठीक है। जो पीईपी है, पीईपी वॉल्व है, वो क्या करता है लंग्स से म्यूकस को निकालने में, म्यूकस को रिमूव करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट आता है फ्लटर वॉल्व, ठीक है। जो फ्लटर वॉल्व है वो भी ये करता है, वो भी पेशेंट का जो भी म्यूकस है उसको निकालने में हेल्प करता है। नेक्स्ट है इसमें mobilisation and exercise such as in a pulmonary rehabilitation programme. हम क्या कर सकते हैं, पेशेंट को जल्दी से जल्दी मोबिलाइज कर सकते हैं, ठीक है, पेशेंट को एक्सरसाइज करने के लिए कह सकते हैं। यानी देखो जब भी क्या होगा पेशेंट थोड़ा बहुत ठीक होने लगेगा तो पेशेंट को कहेंगे कि तुम क्या करो, थोड़ा चला फिरा करो, ठीक है, और एक्सरसाइज किया करो, जिससे क्या होगा उसको ये सारी दिक्कतों का सामना कम से कम करना पड़ेगा। नेक्स्ट आता है इसमें bronchodilators for bronchodilation and improve secretion clearance, ठीक है। हम क्या कर सकते हैं पेशेंट का ब्रोंकोडायलेटर्स पेशेंट, पेशेंट को प्रोवाइड करा सकते हैं, ठीक है, जो क्या करते हैं जो ब्रोंकाई होते हैं उनको डायलेट करने में, ठीक है, हेल्प करता है, जिससे क्या होता है जो भी कोलैप्स हुआ था, लंग्स का कोलैप्स हुआ था, उसको उसमें भी उसको हेल्प मिलती है, ठीक है। लंग्स को जो कोलैप्स हुआ था उस, वो उसको भी हम क्या कर सकते हैं डायलेट कर सकते हैं, ठीक है, जिससे क्या होता है जो सिक्रेशन क्लियरेंस होता है वो इम्प्रूव होता है, है ना, जो भी सिक्रेशन है वो अच्छे से वो अच्छे से पास आउट हो पाएगा। नेक्स्ट आता है सर्जिकल रिसेक्शन। हम क्या कर सकते हैं पेशेंट का सर्जिकल रिसेक्शन कर सकते हैं, यानी सेगमेंटल रिसेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। इसका मतलब होता है कि जो भी जहाँ भी पेशेंट को क्या है दिक्कत हो रही है उस पार्ट को हम क्या कर सकते हैं रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके कॉम्प्लिकेशंस के बारे में। तो फर्स्ट है इसमें प्रोग्रेसिव एक्सेस म्यूकस प्रोडक्शन और सुपरेशन, यानी क्या होता है पेशेंट को अगर इसका इलाज नहीं करा गया या फिर इसमें थोड़ा बहुत लेट हुआ तो क्या हो सकता है पेशेंट को ज़्यादा से ज़्यादा जा-, बहुत ज़्यादा मात्रा में म्यूकस आ सकता है। नेक्स्ट है हीमोप्टाइसिस, पेशेंट को क्या होगा स्पुटम में उसके ब्लड आने लगेगा बहुत ज़्यादा। मेजर पल्मोनरी हेमरेज, पेशेंट को क्या हो सकता है बहुत बड़ी मात्रा में क्या हो सकता है पल्मोनरी हेमरेज हो सकता है, यानी जो पेशेंट के जो फेफड़े वगैरह हैं उसमें भी हेमरेज हो सकता है। नेक्स्ट है सीओपीडी, पेशेंट को सीओपीडी हो सकता है। सीओपीडी का मतलब होता है क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज। ये क्या है, a group of lung disease that block air flow and make it difficult to breathe. यानी जो सीओपीडी होता है उससे क्या होता है कोई भी दिक्कत हो सकती है, ठीक है, जो डिफिकल्टी, अ, ब्रीथ करने में डिफिकल्टी हो सकती है, ठीक है, या फिर जो एयर फ्लो है उसमें भी ब्लॉकेज आ सकती है। नेक्स्ट है पल्मोनरी हाइपरटेंशन, यानी पेशेंट को पल्मोनरी हाइपरटेंशन हो सकता है, ठीक है। ये क्या है एक टाइप का ब्लड प्रेशर है जो कि हमारे लंग्स की आर्टरीज को और हार्ट को अफेक्ट करता है, ठीक है। जो पल्मोनरी हाइपरटेंशन है वो क्या होता है हमारे लंग्स की आर्टरीज को और हमारे हार्ट की आर्टरीज को अफेक्ट करता है। नेक्स्ट है कोर पल्मोनेल। कोर पल्मोनेल क्या होता है? एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें जो राइट साइड का हार्ट होता है वो फेल हो जाता है, है ना। जो भी राइट साइडेड हार्ट होता है वो फेल हो जाता है कोर पल्मोनेल में। तो ये था हमारा बीएससी नर्सिंग 2nd year का एक टॉपिक जो कि है bronchiectasis. अगर आपको ये टॉपिक समझ आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमें कमेंट में बताएं कि आपको कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं।